सवलो बच्चो यूएस के 16 प्रेशिडेंट अबराहिम लिंकन साब जो 1861 में प्रेशिडेंट बने थे उनका एक बड़ा फेमस सा कोट है दे बेस्ट वे तो प्रेडिक्ट दे फ्यूचर इस तो क्रेट इट और ये फ्यूचर आप पे इस टाइम सटीक बैठ रहा है क्योणा कुछ ऐसा किया जाए कि इस पार डॉक्टर बनी जाए कैसे होगा कैसे करना है इसके लिए मैं आपकी हल्प कर ही रहा हूँ रोज 7 बजे काउंट डाउन सिरीज में और हर दिन एक एक दिन हम पास जा रहा है आप एकजाम के और ऐसे देखते देखते एकजाम भी हो जाएगा आप एकजाम में बैठ होगे पेपर दोगे रेजल्ट भी आएगा काउंसलिंग भी सुरू हो जाएगा यह प्रोसेस जो समय चक्र का है यह रुकता नहीं है तो क्यों आज कुछ ऐसा सोचें कि एक जिद्व करें क्यों नहीं हम जिद्धी बने आप लोगों नहीं सुना होगा जिद्धी लोग ही दुनिया बदलते हैं तो क्यो ना आज हम एक जिद करें, अपनी weakness को strongness में बदलने की, क्यो ना हम एक जिद करें, physics जो हमारा कमजोर है इसको strong करने की, क्यो ना हम जिद करें, हमारी late उठने की आदत है उसको, चल्दी उठने की आदत में convert करने की, क्यो ना हम जिद करें, हमारा जो laginess है उससे हम क्योंना हम जिद करें, अपने उन दोस्तों से दूरी बना देना जो निगेटिव सोचते हैं, क्योंना हम जिद करें, अपनी उन आदतों को छोड़ना जो हमें लगता है कि हमें सायध हमारे टारगेट से दूर करती हैं, देखो यार हम सबसे ज़्यादा अपने आपको चानते है हमसे ज़्यादा हमारे को कोई नहीं जानता कोई नहीं जानता यानि अगर हम real में self analysis करें introspection करें तो मैं पता चल जाएगा the regions behind not getting good marks and you know मैं कई बार बोलता हूँ आप doctor बनने वाले हो तो you must be knowing कि आपको करना क्या है आपको patient से उनकी बिमारी पूछना है investigation करना है investigation का report लेना है और इस report से एक निसकर से एक conclusion पर पहुँचना है कि इस patient को क्या बिमारी है and yes अगर आपने diagnose अच्छे से कर लिया conclusion पर पहुँच गए तो I am sure आप इलाज भी best वाला दोगे तो अगर हम self analyze करके अपने अपने उस concept पे पहुँच गए जो हमारा concept है कि हमारी कमी तो naturally आप उसका इलाज कर लोगे मुझे पूरा विश्वास है मैं अपनी classes में देख रहा हूँ अब बच्चों के आँखों में दुबारा से चमक आ रही है कुछ बच्चों के या काफी हद तक बच्चे जो आ रहे है regularly और यह बड़ा positive चमक है आज मैंने एक दो बैच के मैं अपने बच्चों के आँखों में चमक देखा और मैं guarantee के साथ कह सकता हूँ उन बच्चों का selection होगा उनके selection कोई रोक नहीं पाएगा number ठीक है होसता कम आए होसता उतना ना आए जितना हम सोच रहे थे लेकिन selection बेटा होगा जरूर उनका यह मैं दावे के साथ कह रहा हूँ यही चीज आपके साथ बिलकुल हो सकती है अब आगे चलके मैं कुछ वीडियो में आखरी तक देखना है फर्स टाइम वीवर हो तो सब्सक्राइब जरू कर लेना अब मैं कुछ और points आपको बता रहा हूँ जिसको आप follow करके अपने selection को 100% ensure कर सकते हो अभी आपके पास 90 days से ज़्यादा समय है यानि 3 महीना पूरा तो अपने दिमाग से यह जो negative thought है कि समय कम है निकाल दो पहला point हो गया दूसरा point जो जो chapter आपको A grade बिलकुल आता है जो थोड़ा कम आता है और जो बिलकुल नहीं आता है वो तीन अलग अलग points उसके आप लो segregate कर लो, बना लो अगर आप तीनो ऐसी चीज़े अलग करके देख लोगे तो आपको हलका या भारी एक महसूस होने लगेगा ज्यादा chapter बिलकुल नहीं आते थोड़ा भारी महसूस होगा मैं बोलूँगा कि आप हमेशा उस बच्चों से better होंगे जो crash course जोईन करने आते हैं हमारे हाँ देखो मैं अपने हाँ crash course बड़ा effectively चलाता हूँ हर साल लगबग 6 गंटे की classes होती है all 6 days होती है और बच्चे को 40, 45, 43 days में पूरा course पढ़ाया जाता है एक raw बच्चे को जो कुछ नहीं पढ़ा होता बोर्ड पढ़के आता है maximum बच्चा बोर्ड का होता है उन में से कुछ बच्चे आप selection ले लेते हैं और आप सोचते हो कि आप इतना कुछ पढ़े हो और आपके उन subject की संख्या भी ठीक ठीक है पूरा तो नहीं होगा लेकिन मेरे पास ऐसे बच्चे आते हैं जो पूरा नहीं जानते हैं और उनका selection हो जाता है तो आपकी condition उनसे बहुत अच्छी है मैं आप सबसे हाथ जोड के request करता हूँ यार अपने लिए अपने parent के लिए society के लिए पढ़ना सुरू कर दो और प्रण कर लो, जिद कर लो, selection होगा the best way to create, predict your future is to create it इस पारे में ध्यान से सोचना, समझना कौन रोकेगा यार आपको comment जरूर लिखो comment लिखते हो तो अच्छा लगता है कई बच्चे जुनून में जोस में आपके comment अच्छा लिख रहे हैं and I'm sure वो select भी होंगे bye bye, take care of yourself